हाँ, वेलकम बैक। एक बार आप सभी का स्वागत है। और प्रोजेक्ट का जो हमारा सिनॉपिस है वो मैं आज शेयर करूँगा आप लोगों को। तो वो आप अभी प्रोजेक्ट का नाम देंगे आप सभी को, उसको जरा सा अपने भाषा में, अपनी लैंग्वेज में, जो भी आपको आसान लगे, जो आपको डिस्क्रिप्शन कर सकते हैं वो आप लोग उसको बनाइएगा। कोई कंफ्यूजन हो तो मैं यहाँ पर डिस्कस कर लूँगा। तो पहली बात कि अभी तक हम लोगों ने प्रैक्टिकल सेशन की स्टार्टिंग की थी, इसमें मैंने इस बात पे जोर दिया कि अगर कोई कॉलेज कैंपस है या कोई बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, अगर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो लोग भी काम कर रहे हैं, जैसे आपका एग्जांपल मैं ले लेता हूँ, आपका बनस्थली विद्यापीठ है, उसके अंदर कैंपस में आप लोग भी पढ़ रहे हैं, वहाँ फैकल्टी मेंबर्स हैं वो काम कर रहे हैं, बहुत सारे स्टाफ हैं वो भी काम कर रहे हैं। और आज की डेट में लगभग सभी के पास में इंटरनेट की व्यवस्था होगी। कैंपस के अंदर नॉर्मली जिस तरह से जब लोग यूज करते हैं, सोचते हैं कि कई जगह क्या होता है कि ऑफिशियली रिस्ट्रिक्ट होता है, केवल कैंपस का ही इंटरनेट यूज किया जाए। कुछ एरिया ऐसे होते हैं जैसे हमारे ALTTC के अंदर है, आप कैंपस के अंदर इन, का ही इंटरनेट यूज कर पाएंगे आप लोग, ठीक है। तो उस केस में तो आपको एक लीज लाइन लेने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है ना। ओके, तो अभी हम जो हमने ने बनाया था उसको मैं जरा स्क्रीन पे ले आता हूँ। ठीक है, ये हम लोगों ने डिजाइन किया हुआ था। आप लोग जैसा बता रहे हैं कि ये जो आपने डायग्राम था बना लिया है, तो इस डायग्राम में आ, हमने जो अभी डिस्कस कर रहे थे बनस्थली का, तो बनस्थली में जितने लोग भी काम कर रहे हैं अगर उनको इंटरनेट दिया ना दिया जाना है तो लीज लाइन लेने की जरूरत होती है। यहाँ पे क्योंकि बाउंड्री के अंदर, कैंपस के अंदर ये रिस्ट्रिक्शंस होता है कि कंपनी का ही इंटरनेट यूज किया जाए, चाहे वो गवर्नमेंट बॉडी हो या प्राइवेट बॉडी हो। आपका कॉलेज है, आपका यूनिवर्सिटी है, उसके अंदर भी सेम व्यवस्था होगी, आप सभी को इंटरनेट दिया गया होगा, ठीक है। तो उसके अंदर इंटरनेट कैसे दिया जाता है, उसके लिए क्या किया जाता है कि लीज लाइन के आधार पर आ, वो हम लेते हैं, एक लीज लाइन लेते हैं, इसको बोलते हैं इंटरनेट लीज लाइन। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, रिपीट हो जाएगा तो और अच्छी बात है। अगर आपको कैंपस के अंदर इंटरनेट लेना है तो आपको इंटरनेट लीज लाइन लेने की जरूरत पड़ेगी। और लीज लाइन का जो बैंडविड्थ होगा, यानी स्पीड, बैंडविड्थ का मतलब होता है कि सबके इंटरनेट की स्पीड मिलाकर, ठीक है। और इंटरनेट स्पीड का मतलब होता है कि आपके फोन पे कितना इंटरनेट स्पीड आ रहा है। इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है किसी को? अभी मैंने जो बोला वो बात आपको समझ में आ गई सुस्मिता? अगर आपसे पूछा जाए कि बैंडविड्थ, इंटरनेट का बैंडविड्थ का क्या मतलब है और इंटरनेट का स्पीड का क्या मतलब है, तो आप क्या समझेंगे इसका मतलब?
उसमें अनम्यूट होकर बताइए। अर्चिका कोई बताए या कल कुस्मिता बताए आप? यस।
सर इंटरनेट स्पीड यानी हमारे मोबाइल के ऊपर इंटरनेट कितनी स्पीड दिखा रहा है, और बैंडविड्थ यानी ओवरऑल स्पीड।
अभी आप मोबाइल पर अकेले हो, आपके मोबाइल से कोई दूसरा इंटरनेट नहीं जुड़ा है, तो आपके मोबाइल पे इंटरनेट का स्पीड और बैंडविड्थ दोनों एक ही होंगे या अलग होंगे? समझाने के लिए पूछ रहा हूँ।
डिफरेंट होंगे सर।
सेम होंगे ना, डिफरेंट कैसे होंगे? आपने इसीलिए इसीलिए मैंने पूछा। बैंडविड्थ होता है कि आपके मोबाइल पे आपने लिया, सपोज करो आपने किसी भी कंपनी से प्लान लिया और हंड्रेड एमबीपीएस के इंटरनेट की स्पीड ले लिया आपने, ठीक है, और आप अकेले यूजर हो, तो यही आपका बैंडविड्थ भी हो गया और आपका यही इंटरनेट का स्पीड हो गया। लेकिन अभी अपने मोबाइल फोन से या उस मोबाइल फोन को आपने इंटरनेट में हॉट स्पॉट से चार लोगों के बीच में बांट दिया। सपोज करो, मैं कॉम्प्लिकेटेड नहीं बना रहा हूँ, तरीका होता है बराबर भी स्पीड कैसे जाए वो भी ठीक है। चार लोगों को आपने बांट दिया, ठीक है। अब ये मान लेते हैं कि जब से चार लोगों को बांटोगे तो जो इंटरनेट का भी स्पीड होगी, पहले आ रही थी सौ M B P S, hundred M B P S, अब चार को बांटा तो हम मान लेते हैं कि ऐसा मैकेनिज्म माना है कि सबको बराबर इंटरनेट स्पीड आए, तो उस केस में सबके इंटरनेट की speed twenty five twenty five twenty five हो जाएगा, ठीक है। तो अगर उस केस में उस बंदे जिन लोग चार लोगों ने बांटा गया उनसे अगर पूछा जाए कि आपकी इंटरनेट की स्पीड क्या है, तो वो कहेंगे ट्वेंटी फाइव एमबीपीएस, ठीक है। और आपका जिन चार लोगों सबका आपके पूरी बैंडविड्थ कितनी है सबकी मिला के उस कैंपस के अंदर जहां से इंटरनेट लिया गया वो हंड्रेड एमबीपीएस है, ठीक है। तो बैंडविड्थ क्या होता है, सभी का मिलाकर होता है, वो भी इंटरनेट स्पीड होता है लेकिन वो मिलाकर होता है। लेकिन आप अकेले हो तो आपका बैंडविड्थ भी वही हो गया और इंटरनेट का स्पीड भी वही हो गया। कंफ्यूजन दूर हुआ या नो?
Yes sir.
समझ में आ गया ना? बैंडविड्थ दोनों एक ही होते हैं। अब डिपेंड है करता है कि अगर यूजर बढ़ेंगे तो बैंडविड्थ तो ओवरऑल सेम ही रहेगा, लेकिन इंडिविजुअल का इंटरनेट स्पीड में भी चेंज। जैसे कैंपस में मैंने ALTTC में क्या किया है कि जितने भी स्टूडेंट हैं हमारे पास इंटरनेट की स्पीड आई हुई है हंड्रेड एमबीपीएस, सपोज करो ALTTC में इंटरनेट की हंड्रेड एमबीपीएस की हमने यहाँ इस लीज लाइन पे हंड्रेड एमबीपीएस ले लिया, लेकिन मैंने ऐसा किया कि जो भी वाईफाई से जुड़े वो कोई भी आदमी ट्वेंटी एमबीपीएस से ज़्यादा ना ले। तो एक बंदा वाईफाई से जुड़ गया, उसको इंटरनेट की स्पीड मिल गई ट्वेंटी एमबीपीएस, ठीक है। और जो लैपटॉप या कंप्यूटर जुड़ा उसको हमने दे दी एटी एमबीपीएस, तो बट गया। ओवरऑल बैंडविड्थ तो उसकी हंड्रेड थी, लेकिन हमारे कंप्यूटर का इंटरनेट का स्पीड कितना है एटी, और जो वाईफाई से जुड़े उसको ट्वेंटी। अब उसमें भी हो सकता है कि दस लोग बढ़ जाए तो उसी हिसाब से बढ़, लेकिन ओवरऑल पूरे कैंपस की जो बैंडविड्थ है वो आपकी हंड्रेड एमबी। तो दोनों एक ही चीज होता है, लेकिन नंबर ऑफ यूजर के हिसाब से स्पीड वेरिएंट कर सकता है, बैंडविड्थ वेरिएंट नहीं होता, ओवरऑल वो फिक्स रहता है।
प्रैक्टिकल में और थ्योरी में बहुत जमीन आसमान का फर्क पड़ जाता है जब हम लोग काम करते हैं, राइट। तो मैं यहाँ पे जो डिस्कस कर रहा था, तो यहाँ पे हम जो बात कर रहे थे कि ये जो केबल निकलेगी इस पे, तो हम लोगों ने लास्ट सेशन में केबलिंग सीखा कि कौन सी केबल कहाँ पे इस्तेमाल की जाती है, और जैसा आप लोग कह रहे हैं आप लोगों को समझ में आ गया, बहुत अच्छी बात है। लोकल कैंपस के अंदर या ऑफिस के अंदर जो भी व्यवस्थाएं की जाती हैं वो सारे लैन केबल के ऊपर डिपेंड करती हैं, ठीक है। स्विच यूज करते हैं और एक ही लैन केबल से हम पूरा का पूरा कैंपस डिवाइड कर देते हैं। अगर दूरी सौ से ज़्यादा है, नाइन्टी मीटर से ज़्यादा है, तो हम इसी स्विच में हम एक मीडिया कन्वर्टर लगाते हैं और ये मीडिया कन्वर्टर के ऊपर डिपेंड करता है कि हम कितने किलोमीटर तक हम इस केबल को मूव करा सकते हैं। तो ऑप्टिकल फाइबर हो जाता है। मीडिया कन्वर्टर का मेन काम है इलेक्ट्रिकल केबल को ऑप्टिकल फाइबर में। फिर हमने मीडिया कन्वर्टर लगाया, फिर हमने स्विच लगाया और स्विच से हमने कंप्यूटर जोड़ दिया। क्या यहाँ पे मैंने वाईफाई लगाया, लो वाईफाई, तो ये सारे घूमते फिरते सारे आ गए इसी से और फिर यहाँ चले गए, ठीक है। तो लैन एक ही होगा, पोर्ट एक ही होगा और होगा सभी का गेटवे भी एक होगा। और इसी पे हम लोगों ने जो हमने लास्ट सेशन में डिस्कशन किया था, तो हमने उसमें सब में आईपी डालने का प्रोविजन कराया और उम्मीद करता हूँ कि सभी लोगों ने आईपी डाल दिया होगा। तो कनेक्शंस हमने बनाए, केबल के बारे में डिस्कशन किया और कैसे आईपी अलॉटमेंट किया जाता ये हमने काम शुरू करके छोड़ दिया था। और मैंने उम्मीद जताई थी कि आप सभी लोग इसको कर पाएंगे। और मैं फिर से पूछता हूँ जो लोग भी मौजूद हैं, अर्चिका कुस्मिता ने तो पहले ही कह दिया मैंने कर लिया है, और शायद उन्होंने पहले भी किया हुआ है स्कूल में, तो अच्छी बात है, आज आपका रिपीट होगा। लेकिन जिस तरीके से मैं बताऊंगा मैं तो प्रैक्टिकल मैनर में बताऊंगा, मैं बुक के नॉलेज से या कॉलेज में प्रोफेसर के हिसाब से नहीं बताऊंगा। हम लोग जो काम कर रहे होते हैं एक्सपीरियंस, क्योंकि मैं कोई टीचर नहीं हूँ, मैं तो एक ऑफिसर हूँ, फील्ड में अपना काम करता हूँ। मेरे पास जो एक्सपीरियंस होता है उसको बोला गया कि आप सभी ट्रेनिंग सेंटर में आपको भेजा जा रहा है, अपने नॉलेज को इन्हेंस करें, उन लोगों को बताएं, आप जैसे नई पीढ़ी आ रही है उनको बताएं कि प्रैक्टिकल में हम लोग क्या सोचते हैं, ठीक है, कैसे काम करते हैं। तो वो मेरा एक्सपोजर है, इसीलिए आपको भी बोला जाता है कि जो लोग भी पढ़ाई कर रहे हैं वो जाके Industrial Training करें। लेकिन अभी डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे ट्रेनिंग कर रहे हैं। ट्रेनिंग कहीं हो सकता है BSNL में भी, या अगर आप फील्ड में करते हैं तो फील्ड वाले कहते हैं आ जाओ चले जाओ, कुछ कराते भी नहीं, ऐसा भी हो जाता है कभी कभी, क्योंकि उनके उनका प्राथमिकता पढ़ाना नहीं है, उनका प्राथमिकता है जो उनको काम दिया गया वो सेवा करना। अगर उससे फुर्सत होगा डेफिनेटली बताएंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि ज़्यादातर काम में बिजी रहते हैं। ट्रेनिंग सेंटर में क्या है कि हमने ऑलरेडी काम किया हुआ है, लेकिन हमारा काम डेडिकेटेड कर दिया गया है कि जब भी कोई स्टूडेंट आया, जब भी आपको टाइम मिले, आप कभी को पढ़ाएंगे और बताएंगे और उनकी ट्रेनिंग प्रॉपर कराएंगे। इसीलिए आ, मैं सारे चीज़ों को एज ए एजुकेशन मैनर में आप सभी को मैं बताने की कोशिश करता हूँ, ठीक है।
तो अभी यहाँ पे आईपी का कर लिया, उसको मैं रिवाइज कर देता हूँ। यहाँ पे आप लोगों ने किया था, तो आईपी का जो अलॉटमेंट होगा वो कैसे करना है, मैं यहाँ पे फिर से बोल इसको क्लिक करेंगे, क्योंकि इस साइड हमने आईपी दे दिया। जब आईपी दे दिया तो मैंने यहाँ पे चेक किया इंटरनेट का आईपी ये थ्री डॉट वन जो हमने प्लानिंग किया हुआ है, प्लानिंग कैसे किया था ये भी हमने बता दिया था आप लोगों को, ठीक है। तो मैं दूसरे साइड में क्लिक करता हूँ, यहाँ पे जो हमने प्लानिंग किया हुआ है एफ ए जीरो बाई और एफ ए जीरो वन, इनकी आईपी चूँकि माउस ले जाऊंगा तब इस पर कोई आईपी नहीं होगा। ये काम हमने पेंडिंग छोड़ दिया था आप लोगों को करने के लिए, ठीक है। रिवाइज कर देता हूँ। अगर यस या नो पूछता तो यहाँ पे मैंने बताया था कि यस या नो अगर पूछ रहा है तो उसका मतलब क्या होता है। यस का मतलब होता है कि पहले से राउटर के अंदर कॉन्फ़िगरेशन था, आपने उसकी पावर ऑन किया, ठीक है ना, और फिर उसके बाद आपने वो किया। यस या नो, यस का मतलब है कि पुराने ही कॉन्फ़िगरेशन को रिस्टोर होना, नो का मतलब फर्स्ट टाइम। यहाँ पे हम हर चीज नया ले रखा है, राउटर भी केबल भी, तो हम हर चीज फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो नो करना है। यूजर मोड हमने मतलब बताया था, इनेबल कर सकते हैं, कॉन्फ़िगरेशन मोड में आ जाएंगे और जो जो पोर्ट है उन पोर्ट को हमें आईपी देना है। पहले मुझे इस पोर्ट पे जाना पड़ेगा, interface I N T F A zero by zero, ठीक है। इस में हम पहुंच गए और हम जीरो बाई जीरो पे हमने जो अभी प्लानिंग किया थ्री डॉट टू, तो हम I P at one ninety two one sixty eight three dot two subnet के साथ स्लैश ट्वेंटी फोर है, तो इसका मतलब आपको समझ में आ रहा होगा। इंटर मारेंगे। लास्ट सेशन में हमने जब इसको किया था तो रेड रह गया था, लेकिन अब चूंकि मैं इसको ग्रीन करूंगा, नो सेट करके मैं अगर पावर सप्लाई ऑन करता हूं, आप देखेंगे अब ये भी ग्रीन होना शुरू हो गया है और आप थोड़े ऑरेंज होके ग्रीन हो जाएगा। जो भी काम करें दो राइट करें और उससे बाहर आ जाएं, ठीक है। अब हमें इस पोर्ट में जाना है, interface I F A zero by one पे गए और ये हमने आईपी एड्रेस में प्लान करना है इस पे। ये हमारा जो आईपी एड्रेस है टू डॉट वन का है, तो मैं यहाँ पे टू डॉट वन कर देता हूँ। पावर सप्लाई ऑन कर देते हैं, नो शट, और जो भी काम करेंगे do right करें और बाहर आ जाए। इस तरह से हमने राउटर के अंदर आईपी का जो प्रोविजन था लास्ट सेशन में सीखा था, माउस चेक कर लेते हैं, इसको मिल गया और इसके भी दोनों आईपी को मिल गया जो हमने प्लानिंग किया था। लिंक सारे अप हैं, जब तक लिंक अप नहीं होगा कम्युनिकेशन नहीं होगा। अब हम कंप्यूटर पे देखते हैं। अब कंप्यूटर पे यहाँ पे चीज़ बताना चाहूँगा, अभी हमारे पास इसमें अभी हमने कोई ऐसी व्यवस्था नहीं किया है कि ऑटोमेटिक आईपी कैसे दिया जाए, तो मैं अभी अभी आपको मैनुअली आईपी दूंगा। अंदर नॉर्मली हम हो चाहे आप हो चाहे कोई भी हो, जब हम इंटरनेट से जुड़ते हैं तो हम में से कोई भी आईपी नहीं डालता, अपने आप आपके सिस्टम को आईपी अलॉट होता है। इसका मतलब है कि हमारे नेटवर्क में कोई ऐसी व्यवस्था मौजूद होती है जो अपने आप आपको आईपी अलॉट करता है, ठीक है। उसको हम लोग डीएचसीपी बोलते हैं, वो भी आपके सेशन में वो भी मैं करके दिखाऊंगा। फिलहाल अभी मैं मैनुअली आईपी क्लिक करता हूँ, क्लिक करें अब इस पे कोई आईपी नहीं है, अगर माउस ले जाएंगे नो आईपी, जो प्लान किया है मैंने बाहर किया हुआ है। अब इसको आईपी क्लिक करना है, क्लिक करें, डेस्कटॉप पे जाएंगे और ये जो आईपी कॉन्फ़िगरेशन है इसको क्लिक करिए और इस पर आईपी दीजिए। अगर आईपी कौन सा देना है, वन डॉट जीरो के नेटवर्क, यानी कि वन से लेके टू फिफ्टी फोर के बीच में आईपी देना है। और ऐसा आप जानते हैं कि अभी हमने एक आईपी दे चुके हैं जीरो पे। अगर मैं यहाँ पर लिखूं IP add, sorry IP add hard मैं लिख रहा हूँ one ninety two dot one sixty eight one dot one दूंगा तो क्या लेगा, आईपी एक्सेप्ट करेगा ये, क्योंकि ऑलरेडी आईपी हमने यहाँ पे दिया हुआ है। आप ट्राई करके देखिए, ये तुरंत बना दिया, इसलिए एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो जो आईपी आप दे चुके हो वो आईपी किसी भी दूसरे कंप्यूटर पे या कहीं और आप दे नहीं सकते उस नेटवर्क के अंदर। पूरे नेटवर्क के अंदर एक सिंगल ही आईपी आप दे सकते हो, उसी आईपी को डुप्लीकेसी नहीं करो। अगर कभी आपने किया तो आपके कंप्यूटर पे कहीं ऑलरेडी आईपी कहीं यूज लिखा सकता है, या फिर ये कह सकता है कि कॉन्फ्लिक्ट आईपी, ठीक है। तो यहाँ पे उसके अलावा कुछ भी दे सकते हो, कोई हमने दिया नहीं। One ninety two dot one sixty eight one dot two one dot two, ठीक है। सबनेट गेटवे क्या होता है? गेटवे का मतलब होता है कि मेरा कंप्यूटर है, ये जितने भी लैपटॉप्स हैं, अगर मैं इस लैपटॉप से कोई चीज़ भेजना चाहूँ इस कंप्यूटर के अंदर, कैंपस के बाहर, ये कंप्यूटर कैंपस के बाहर है, तो कोई भी चीज़ होगा कहीं से भी अगर मैं निकलूंगा तो ये आपका यहाँ से मान लो इस मोबाइल फ़ोन से आपने कोई कम्युनिकेशन करने की कोशिश की तो डाटा कहाँ से निकलेगा, यहाँ से निकलेगा, वाईफाई पे जाएगा, स्विच पे जाएगा, दूसरे स्विच पे जाएगा, जैसे कनेक्शन होगा, फाइनली यहाँ से बाहर निकलेगा, ठीक है ना। फिर यहाँ से एंट्री करेगा, फिर यहाँ आएगा, फिर इसके अंदर, फिर यहाँ से रिटर्न बैक होगा, जो भी चीज़ मांगा था फिर आएंगे और फिर यहाँ पे चले जाएंगे, ठीक है। ये तो रहा इसके लिए। सेम अगर मैं टैबलेट से करूँ और यहाँ पे ही कम्युनिकेशन करने की कोशिश करूँ तो इसमें क्या होगा, टैबलेट में भी आपका सीधा सा केबल निकलेगा, जाएगा इसी तरह से यहीं से बाहर निकलेगा और यहाँ से जाते हुए आ जाएगा और फिर यहीं से वापस आएगा, फिर ये घूमते फिरते यहाँ आ जाएगा। सेम लैपटॉप से अगर मैं बात करूँ, अगर मैं लैपटॉप से बात करूँ, ठीक है, इसको लेते हैं लैपटॉप से निकलेगा जाएगा यहाँ से, तो कोई भी चीज हो इस कैंपस से, चाहे कोई भी चीज हो, कैंपस से बाहर कहाँ जा रहा है, इस वाले पोर्ट से जा रहा है, ठीक है। इस वाले पोर्ट का मतलब वही आपका गेटवे कहलाएगा। इन सब का गेटवे एक ही होगा। आप अपने कॉलेज में पढ़ते हैं, कॉलेज में गेट, जिस गेट से एंट्री करते हैं, जिस गेट से बाहर जाते हैं, वो आपका गेटवे है। गेटवे का सीधा सा मतलब है वह लोकेशन, वह पोजीशन जहां से आप कैंपस से बाहर जाएंगे, गेटवे कहलाएगा। तो जिस सेम चीज कंप्यूटर लैपटॉप के लिए भी है, इस कैंपस से बाहर जाना है तो गेटवे आपका ये होगा। तो ये जो गेटवे है, इसकी आईपी एड्रेस मैंने क्या डिफाइन किया हुआ है, वन डॉट वन, ठीक है। तो जितने भी कंप्यूटर लैपटॉप होंगे सभी के अंदर जो गेटवे होगा सबका यही होगा 192.168.1.1, ठीक है ना। इसको बंद कर दीजिए। दूसरा कंप्यूटर लेते हैं, इसमें भी आईपी क्लिक करेंगे 192.168.1.2 नहीं दे सकते, 1 और 2 हमने दे चुके हैं। अब मैं 3 दूंगा, ठीक है, 3 4 5। गेटवे क्या होगा, सबका गेटवे एक ही होगा। गेटवे तो वह लोकेशन है जहाँ से बाहर जाने हैं। तो होपफुली कि आप सभी को ये मतलब समझ में आ गया होगा गेटवे कहते किसको है, ठीक है। लैपटॉप लेते हैं, डेस्कटॉप पे क्लिक किया, 192.168.1.4 कर दीजिए, ठीक है ना, 192.168.1.1, this is the gateway. तो ये चीज अभी आप लोगों को क्लियर हो गई होगी कि गेटवे क्या है और आईपी अलॉटमेंट करते कैसे हैं, ठीक है ना, ठीक है ना। तो अभी मैं एक चीज और यहाँ से डिस्कस करेंगे। आपको पहले दिन जब हमारे पास में सभी लोगों ने ज्वाइन किया था तो मैंने वहाँ पे एक चीज डिस्कशन किया था कि what is the meaning of smart, what is the meaning of the intelligent, what is the meaning of the AI. या सिंपल एक एग्जांपल याद आएगा कि मैंने एक सिंपल सवाल पूछा था, मैं रिपीट कर देता हूँ कि मार्केट से पंखा खरीदने गए और दुकानदार ने आपके सामने 4 पंखे रख दिए। कहा सर ये जो पंखा है नॉर्मल फैन है, सिंपल फैन है, ये दूसरा वाला पंखा इंटेलिजेंट फैन है, तीसरा पंखा हमारा स्मार्ट पंखा है और चौथा एआई पंखा है, एआई फैन है, ठीक है। पंखे देखने में सब एक जैसे थे, सब कुछ एक जैसे। तो मैंने पूछा था कि नॉर्मल फैन कौन सा है, तो डिस्कशन में ये निकल के आया कि नॉर्मल फैन होता है जिसमें हर चीज ऑटोमेटिक ना होके मैनुअल होगी, ऑन ऑफ करना, स्पीड घटाना बढ़ाना, एवरीथिंग इज द मैनुअल, ठीक है। इंटेलिजेंट में क्या होगा, दुनिया में हर चीज इंटेलिजेंट होगी, चाहे इंसान हो चाहे मशीन हो। अगर मुझमें भी पूछा था कि आप लोग इंटेलिजेंट हैं यस या नो, तो उसमें मैंने बोला था बहुत सारे कुछ अलग अलग आप लोग जवाब दे रहे थे। फिर मैंने कहा कुछ भी जवाब हो, एक चीज तय है कि एक चीज इंटेलिजेंसी का मतलब है उसमें दो चीजें होनी चाहिए, एक तो आपका सेंस, दूसरा मेमोरी। गॉड गिफ्टेड है कि आपके पास सेंस भी है और मेमोरी भी है, और भगवान की कृपा है अगर आपका सेंस ज्यादा है या मेमोरी ज्यादा है, उस हिसाब से आपके घर परिवार, आपके दोस्त आपको इंटेलिजेंट कम या ज्यादा बोलते हैं। एक भी चीज गायब होती है, कम होती है, तो हम कहते हैं नॉन सेंस हाफ माइंड। तो सेम मशीनों के ऊपर भी अप्लीकेबल होता है। आपके उसी पंखे के अंदर एक सेंसर लगा दो और एक मेमोरी चिप लगा दो, तो जो काम हम मैनुअली कर रहे थे वो आपका रिमोट के माध्यम से हो जाएगा, ऑन ऑफ करना, स्पीड करना, घटाना। तीसरा हमने डिस्कस किया था स्मार्ट के बारे में। स्मार्ट के बारे में मैंने ये बोला था कि वही चीज अब इंटरनेट से जुड़ जाए, कम्युनिकेशन ऐड हो जाए, इंटेलिजेंट होना ही चाहिए, कम्युनिकेशन ऐड हो जाए। कम्युनिकेशन ऐड क्या होगा, हम लोगों को भी स्मार्ट बनना है, ज्यादा बोलोगे ओवर स्मार्ट कहलाओगे, नहीं बोलोगे डफर कहलाओगे। आप उस वीडियो को दोबारा देखिए, हमने डिस्कशन किया था, होपफुली के बहुत सारे लोगों को समझ में आया रखा होगा, ठीक है। तो अब हम इंटरनेट से जुड़ जाएगा, स्मार्ट का आईओटी नथिंग, हर चीज इंटरनेट से जुड़ेगा और आपका एक प्रोजेक्ट का पार्ट है, आप सभी को इसको करना है कि इंटरनेट आईओटी कैसे जुड़ेंगे सारे, ठीक है। और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट, इसमें क्या है, ऑटो सेंस की परिभाषा इनबिल्ट कर दी गई है, ठीक है। तो ये सारा डिस्कशन हमने किया था। तो उसमें इंटेलिजेंट की बात करता हूँ, वो चीज यहाँ मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाता हूँ। इंटेलिजेंट का मतलब ये होता है कि यहाँ पे हमने जो चीज लगाई है, यहाँ पे हमने जो लगाया है, यहाँ पे पुराने जमाने में हम लोग यूज करते थे हब भी, हब भी हम लगा सकते हैं। अभी हमने स्विच लगाया है क्योंकि आज के जमाने में हब यूज नहीं करते, क्योंकि 2011 से पहले का जितने भी स्विच बनते थे हब की कीमत होती थी एक हजार पाँच सौ, छह सौ, बहुत कम पैसे में। और जो स्विच, जो सबसे सस्ता वाला स्विच आता था उसकी कीमत आठ हजार से शुरू होती थी। सोच लीजिए, आठ हजार से नीचे का स्विच आता है, सबसे घटिया जो स्विच था ना उसकी कीमत आठ हजार होती थी। कहने का मतलब है, ठीक है। अब समय ऐसा आ गया कि स्विच भी हब के रेट में आ गया, तो हब से, हब हम यूज नहीं करते। हब को बोलते थे नॉन इंटेलिजेंट डिवाइस और स्विच को बोलते हैं इंटेलिजेंट डिवाइस। क्यों? हब के अंदर सेंस तो होता है, मेमोरी नहीं होती है। उसी तरह से आपका जो स्विच है कम्युनिकेशन के मामले में, अगर हम डिस्कस कर रहा हूँ यहाँ पे जो भी पॉइंट बोल रहा हूँ कम्युनिकेशन के मामले में, तो जो कम्युनिकेशन के मैटर में अगर मैं स्विच की बात करूं वो इंटेलिजेंट होता है क्योंकि उसके अंदर सेंस भी होते हैं और मेमोरी भी होता है। तो ये दोनों चीजें आपको यहाँ दिखेगी कि कैसे फील्ड में काम करते हैं, यहाँ पे मशीन कैसे काम करता है। आप यहाँ पे हब लगाओ या स्विच लगाओ, फिर कैसे काम करेगा, स्विच लगाने से क्या फायदा वो भी आपको डिस्कशन में समझ में आएगा। इसके लिए मैं एक और एग्जांपल लूंगा। मान लीजिए आपके क्लास में रूम में मेरी, मान लो मैं एज ए फैकल्टी मेंबर आपके कॉलेज में अपॉइंटमेंट हो गया और मैं कॉलेज में आया, मैं पहला दिन है मेरा, मुझे क्लास में जाकर आप सभी को पढ़ाना है। जब मैं क्लास में आ रहा था तो रास्ते में डायरेक्टर साहब मिले और उन्होंने कहा भाई ये ले जाओ क्लास में, और क्लास में नव्या मिलेंगी, नव्या का लेटर है, घर से उनके पेरेंट ने दिया, आप उनको दे दीजिए। भाई मैं तो पहली बार आ रहा हूँ, मैं नहीं जानता हु इज नव्या, ठीक है। तो मैं क्लास में आऊंगा, क्लास में देखा भाई यहाँ साठ बच्चे हैं, मैं क्या करूंगा, अनाउंसमेंट करूंगा, कहूंगा नव्या, नव्या उपाध्याय, ठीक है। सुनाई सबको देगा, रिस्पांस कौन करेगा, जो नव्या है वो रिस्पांस करेंगी। उन्होंने हाथ उठाया, मैं हूँ। मैंने कहा भाई आप ये लेटर लो, आपके घर से आया है, डायरेक्टर साहब ने दिया है। मैंने नव्या को दे दिया। क्योंकि मैं इंसान हूँ, मेरे अंदर सेंस भी है और मेमोरी भी है, तो मैं अब मेरे ऊपर डिपेंड है कि मेरी सेंस मेमोरी स्ट्रांग है तो मैं याद कर लिया कि भाई ये नव्या है, ठीक है। और after one week again same घटना रिपीट होती है, फिर से घर से चिट्ठी आता है, डायरेक्टर साहब मिलते हैं। अब चूंकि मैं क्लास में एक दो बार जा चुका हूँ, अब मुझे इस बात की बिल्कुल अच्छे से अच्छे याद है कि who is नव्या, तो मैं क्लास में आऊंगा और नव्या को वो लेटर दे दूंगा, मैं अनाउंसमेंट नहीं करूंगा, ठीक है। तो सेम चीज यहाँ भी है, अगर यहाँ पे मैं हब लगाऊं और स्विच लगाऊं, अगर मैं पहली बार लगा रहा हूँ फर्स्ट टाइम, ठीक है, और मैं यहाँ से एक लेटर लेता हूँ और फर्स्ट टाइम मैं कम्युनिकेट करूँ, चाहे कोई भी हो, स्विच हो या हब हो, तो मैं कम्युनिकेट करूंगा, स्विच या हब किसी को नहीं पता कि where is the PC one, क्योंकि मुझे यहाँ भेजना था। तो ये क्या करेगा, सब जगह भेजेगा, सारे जगह भेजेगा, केवल ये एक्सेप्ट करेगा, बाकी सब मना करेंगे। ये मना कर दिया अभी मेरा नहीं है, ये सब मना करेंगे। ये फिर वापस जाएगा कंफर्मेशन के लिए, इससे कहेगा कि बाकी सब मना कर रहे हैं, ये कह रहा हाँ, कहेगा हाँ इसी को देना है, जाओ ये बिल्कुल सही है, वापस जाएगा, इसको देगा, और इसकी जो इंफॉर्मेशन यहाँ पे मेरा माउस देखेंगे इन प्रोग्रेस लिखा है, यहाँ से एक्नॉलेजमेंट जनरेट होगा और इसके अंदर एंट्री करेगा, फिर यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा रिजल्ट। तो जो जाता था सही जगह चला गया, ठीक है। This is successful, this is the communication first time, either you go for with hub either switch, switch हो या हब हो, पहली बार एक जैसे ही वर्क करते हैं। अब चूंकि यहाँ पे हब ही लगा के रखता, स्विच नहीं लगाता, तो स्विच के पास मेमोरी नहीं है, तो ये जब भी जाएगा वो सारे चीजें डिनाई कर देगा, मतलब वो चीजें रिपीट करेगा, उसको नहीं पता, लेकिन स्विच है तो अगर आपने स्विच लगाएगा तो बाकियों को नहीं भेजेगा, डायरेक्ट हैंड हैंड ओवर कर देगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे मैंने अभी एग्जांपल डिसाइड किया था। तो मैं यहाँ पे दोबारा से पैकेट करके दिखाता हूँ। अगर मैं अगर पीसी से पीसी वन में भेजूं तो अब क्या होगा, जैसे मैं भेजूंगा ये स्विच किसी को भी नहीं भेजेगा, क्योंकि उसको अच्छे से मालूम है where is the PC one, उसके मेमोरी में है, और यहाँ से हैंड ओवर करेगा और सीधा वापस आ जाएगा, एक्नॉलेजमेंट जनरेट करेगा और आ जाएगा। इसलिए सिक्योर और सुरक्षित बोला जाता है स्विच को, इसमें फिर बाकियों को नहीं पता चलता कि कम्युनिकेशन इसके साथ हुआ है, ठीक है ना। तो सिक्योर फास्ट हो गया, सिक्योर हो गया। हाँ, पहली बार कम्युनिकेशन करने में सब एक जैसा बिहेव करते हैं। तो जब हम स्विच लगाते हैं तो फर्स्ट टाइम हमारा जो स्विच होता है, एक कहते हैं ना वर्चुअल कम्युनिकेशन खुद ही करा लेता है, जिससे स्विच में सिक्योरिटी बन जाती है, ठीक है। तो होपफुली कि आपको ये भी समझ में आ गया वो स्विच है क्या, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आता हूँ, अगर मैं यहाँ पैकेट लूँ, इस स्विच से मैं यहाँ भेजूँ, ये आपका, अब इसको मैं नॉर्मल कर लेता हूँ, दिस इज अ सक्सेसफुल, इससे यहाँ भेजूँ सक्सेसफुल, इससे मैं इस लैपटॉप में भेजूं, तो इस लैपटॉप में कह रहा laptop has no functional port. इसका मतलब ये है कि लैपटॉप के अंदर अभी कोई भी आईपी, इस वाले लैपटॉप में आईपी नहीं दिया, इसलिए कम्युनिकेशन नहीं कर सकते। तो आईपी देना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस लैपटॉप से अगर मैं यहाँ कम्युनिकेशन करूँ, ये भी सक्सेसफुल हो गया। अगर मैं इस कंप्यूटर से यहाँ कम्युनिकेशन करूँ तो ये फेल होगा, क्योंकि हमारे इस लैप कंप्यूटर में भी कोई आईपी नहीं है। तो मैं इसको क्लिक करूंगा, पहले मैं इसको आईपी देता हूँ 192.168.2.1, क्योंकि 2.1 तो ऑलरेडी दे रखा है, 2.2, 2.1 is the gateway, One ninety two dot one sixty eight two dot one is the gateway, बंद किया, ठीक है। अब मैं कम्युनिकेशन करूंगा, दिस इज ओके हो गया। अगर मैं इस स्विच से इस स्विच के बीच में कम्युनिकेशन करूंगा, ये भी ओके होगा, हो गया। दोबारा चेक करते हैं, ओके। पहली बार चूंकि स्विच तो स्विच है, टेबल बनाता तो फर्स्ट टाइम थोड़ा टाइम लेता है कम्युनिकेशन हो। मैंने इस कंप्यूटर से इसमें करा, सक्सेसफुल हो गया। यहाँ से यहाँ कर रहा हूँ, सक्सेसफुल हो रहा है। यहाँ से यहाँ कर रहा हूँ, there is no problem, successful है। अगर इनमें आईपी डाल दिया जाए तो भी सक्सेसफुल होगा। अगर मैं इस कंप्यूटर से यहाँ पे कर रहा हूँ, ये भी सक्सेसफुल होगा। यहाँ से यहाँ कर रहा हूँ तो ये भी सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ से निकलूं और यहाँ करूं, अगर मैं इसी कंप्यूटर से यहाँ करूं तो ये हर हाल में फेल होगा। कहने का मतलब है कि ये जो अगर कैंपस से बाहर निकल गए तो ये फेल हो रहा है। तो कैंपस के अंदर आप कुछ भी करें कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन कैंपस जैसे बाहर जाएंगे फेल होगा। तो कैंपस से बाहर आप अपने कॉलेज कैंपस में कुछ भी करिए, देयर इज नो बाउंड्री। आप एक बार परमिटेड हो गए, you can do anything. College के अंदर जो भी रूल रेगुलेशन है उसके दायरे में रह के मौज मस्ती करिए, कूदिए, खेलिए, सोइए, जो भी करना करिए, आपको आ-, आजादी है। लेकिन कोई बाहरी आदमी आपके कॉलेज में आके बदमाशी नहीं कर सकता, वो उस तरह से आजादी नहीं ले सकता। उसको बाकायदा एक, अ, गेट पास बनाना पड़ेगा, सब कुछ करेगा और उसकी उतनी लिमिटेशंस होगी, ठीक है। लेकिन उसी तरह से आप भी अपने कॉलेज कैंपस से बाहर निकलेंगे तो आपके साथ भी सेम कंडीशन है, आपके साथ भी सारी बाउंड्री होती है। तो आपको भी इसी तरह से चीजें सही करने के लिए फिर क्या करना पड़ेगा, आपको भी बाहर रूल रेगुलेशन को फॉलो अप करना पड़ेगा, ठीक है। आप ALTTC से ट्रेनिंग ले रही हैं तो आपको भी रूल रेगुलेशन फॉलो करना पड़ रहा है। मैं, मेरे को भी, अ, सारी सरकारी जिम्मेदारियां निभाते हुए मुझे आपको पढ़ाना भी पड़ रहा है, क्योंकि ये भी एक जिम्मेदारी दे दी गई है और मैं आप चूंकि एक्सेप्ट कर लिया हूँ तो मुझे हर हाल में ट्रेनिंग भी पूरी करानी है, ठीक है, चाहे मैं कितना भी बिजी हो जाऊँ, ठीक है। तो आपको रूल रेगुलेशन फॉलो ही करने पड़ेगा। तो उसी तरह से अगर मैं इस यहाँ से कम्युनिकेशन करना चाहता हूँ कैंपस से बाहर की दुनिया में, तो मुझे रूल रेगुलेशन फॉलो अप करना पड़ेगा। और जो रूल रेगुलेशन फॉलो अप होता है उसको हम बोलते हैं राउटिंग प्रोटोकॉल, ठीक है। हम उसको बोलते हैं राउटिंग प्रोटोकॉल। बिल्कुल पहले रूल्स, पहले रूल्स लिख देता हूँ पूरा नाम, पूरा नाम है राउटिंग प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल कह लीजिए, रूल्स कह लीजिए, क्योंकि क्या है ना, सब नाम नया लिख देते हैं, ठीक है, या रेगुलेशन कह लीजिए। This is a routing protocol. और नियम हर जगह अलग होते हैं, ठीक है। और इस कैंपस से बाहर जाने के लिए जितने भी नियम बनाए गए आपके कैंपस के अंदर, जो भी नियम बनाए गए वो सारे नियमों की अगर मैं बात करूं तो अभी कुछ नियम हैं जो आपके प्रोजेक्ट से संबंधित हैं। एक है स्टैटिक राउटिंग प्रोटोकॉल, ठीक है ना। दूसरा है डायनेमिक। डायनेमिक हम दो यूज करेंगे, पहला हम यूज करेंगे रिप, और दूसरा जो यूज करेंगे हम लोग ओएसपीएफ। ये नए नाम हो सकते हैं आपके लिए, लेकिन बड़ी चीज़ नहीं है। इसके अलावा होते हैं बीजीपी, इसके अलावा होते हैं आईजीआरपी। ये सारे प्रोटोकॉल्स हैं। ऐसे कुल मिला के चालीस तिरालीस नियम बनाए गए हैं। हर कंट्री, जैसे कि आप किसी कंपनी के अंदर कम्युनिकेशन कराना है तो राउटर कंपनी का अलग होंगे भाई, रियलांस के अलग होंगे, BSNL का अलग होंगे। तो विद इन एक कंपनी अगर कम्युनिकेशन करेंगे तो क्या नियम लगेगा, एक कंपनी से दूसरे कंपनी में करेंगे तो क्या नियम लगेगा। भाई हमारे पास मोबाइल फ़ोन हो सकता है रिलायंस का हो, आपके पास BSNL का हो, हम दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, कम्युनिकेशन कर रहे हैं, तो उसके लिए क्या नियम होगा। तो सबके नियम बदलते रहते हैं। एक राज्य से दूसरे राज्य में जाए तो भी नियम बदलते रहते हैं, एक देश से दूसरे देश में जाए तो भी नियम बदल, तो सारे नियम का इस्तेमाल किया जाता है। तो स्टैटिक राउटिंग प्रोटोकॉल्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो इसको आज मैं कंटिन्यू करूं या फिर आप लोग इसको कल करेंगे या परसों करेंगे? आप लोग मुझे सुबह का टाइम अगर दे सकते हैं या रात का टाइम दे सकते हैं तो ज़्यादा बेहतर होगा। या तो आप लोग एक टाइम ऐसा निर्धारित कर दीजिए कि रात को रोज आ, इस टाइम पे होते हैं नाइन थर्टी से लेके दस बजे के बीच में आप लोग आधे घंटे का समय दे दें तो कंटिन्यूअस हो जाएगा कि बिना इन्हें किसी ब्रेक का। तो मैं चाहता हूँ कि अगले पाँच से छः सेशन में जितने इस महीने ख़त्म हो जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। नब्बे आप बनस्थली वालों से डिस्कस कर लीजिए, नाइन थर्टी टू शाम के टाइम अगर दे दें तो मैं रोज़ आधे घंटे आपका ये रेगुलर करके इसको ख़त्म कर दें, ताकि आपका प्रोजेक्ट देने का समय हो गया है। ठीक है, उसमें तो आपको प्रॉब्लम तो नहीं होगी? ठीक है नब्बे आप पूछ के बताइएगा, आप लोग छः लोग हैं। ठीक है कुस्मिता आप भी पूछ के कंफर्म कर लीजिएगा। अभी मैं इसकी रिकॉर्डिंग शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी हम लोग मिलेंगे फिर। कुस्मिता आर यू देयर? आप पूछ लीजिए, शिवांजलि के साथ भी पूछ लीजिएगा, आप दोनों डिस्कस कर लीजिएगा। पाँच छः सेशन करने हैं और इसी को बना के करिएगा, जितना भी बनाया मैं शेयर कर, इतने में कोई दिक्कत हो तो बताइए, क्योंकि अब आपको प्रोजेक्ट बनाने हैं तो ये पाँच थोड़ा सा बेसिक आइडिया होना चाहिए। ये आपका तीन से चार सेशन ये लगेंगे, दो सेशन मेरे एप्लीकेशन के लगेंगे, हो जाएगा और आधे घंटे में ही हो जाएगा, ज़्यादा लंबा समय लगाने की जरूरत नहीं है, लेकिन करेंगे तो होगा, ठीक है ना। उसका मैं रिपोर्ट आपको शेयर कर लूँगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगेन, मैं मैसेज कर दूंगा। थैंक फॉर ज्वाइनिंग, पहले कंप्लीट करिए इसको आप लोग। Thank you.